आज हमारे साथ मध्ध प्रदेश की बिंध में बोली जाने वाली बगेली भासा की सबसे बड़े गीत कार, संगीत कार और कहीं न कहीं एक गायक की विभूमिका निर्वहन करने वाले आशीस अकेला पंचु जी हमारे साथ है और आपको बताने में मुझे बहुत खुशी हो रही है कि ये पंचु अकेला जी का पहला एक्स्क्लूसिव इंटर्व्यू है जो किसी चैनल के माध्यम से अपनी प्रस्तिते करण दे रहे हैं जितने भी मुझे प्यार करने वाए लोग हैं मैं उनका भी बहुत बहुत अभिननन करता हूं कि पहली बार आज तक मैंने ही जमाने से सबाल किये हैं अपनी परिस्थितियों से अपने केरियर से लेकिन पहली बार आप अनुपम जी मेरे साथ सबाल जबाब कर रहे हैं तो म मैं अकेला दर्वार की तरफ से भी आप आभिरनन करता है। तो हम आपके इस दौर के बारे में बात करेंगे आपकी सफर के बारे में बात करेंगे कैसे यह शुरू हुआ था। मैं बताओंगा आपको एक्शली मैं एक बहुत सामान परिवार में जन्मा हुआ हूं। मेरे पिता जी चतुर सेणी के करमचारी थे और बड़ा परिवार था पांच बहने थी और कम कमाई में जारा बिवस्था करना। और कैसे होता होगा एक छोटे से परिवार में फिर उन्होंने मुझे पढ़ाया लिखाया और मेरे पिता जी ने हमेशा मुझे रोक टोक कभी ने की जहां में जाना चाहता था मुझे उन्होंने का मौका दिया। अचानक जब में कच्छा साथ में था आठ में पहुचा तो मेरे दिमाग में कुछ लाइने जुड़नी शुरू हो गई तो मैं जिसे स्कूल के फंक्शन्स में अपने गीतों को लिख कर गाया करता था और ज्यादा तर कोशिस होती थी कि बगेली अपने काउं के भासा लिखी लोगन के बीच में खड़े हो के गावे बजावे के और हमेरे दिमाग में बात रही कि जब जिसे स्कूल में को लोग आवत रहें तो उनके खातिर अलग तेवील अलग मंच लागत रहा और सब लोग खड़े होत रहें उनका खातिर ताली बजावत रहें थमका हमेशा यह कि हम जब बड़े होई थी हमें हमें हमरे उखातिर होई उहां से शुरुआज भै शुरुआज के बाद हम कभी सम्मेलनन मसामिल हो लागे और अकेला नाम हमरे बिंद के बहुत बड़े कभी लेखक और अपने जमाने मां अब प्रिदेश आसनमा नौकरी करत हैं परमसम्मानिक कादिका प्रसाथ त्रिपाठी जी बगेली के बहुत अच्छे कभी रहें तो उँ हमका नाव दहिन अकेला अकेला नाव के मतलब यह रहा है कि हम अच्छा लिखात रहें अच्छा गावत रहें छोट उम्र रही तो कहिन के सगली चीत तो होरे अंदर है इसे तू अकेला और हर एक कभी कव उपनाम भी होता है एक अदुती चवी होने की बश्य से आपको नाम अकेला मिला और उन्होंने मुझको सजेशन दिया कि आप अपने इस लेखन को संगीत के साथ अकर ट्राई करें तो नाम पोजीशन सोहरत कुछ और मिल सकती है तो मैंने सन 2009 में शुरुआत की अल्बम्स की जब तब सीडी का जमाना हुआ करता था मेरे ही दिखे गए भजनों को मैंने गाया जिसमें पांच हिंदी के भजन थे और चार बगेली के और वो भजन सुपर डुपर हीट हुए सन 2010 में रिलीज हुए तरंग म्यूजिक कमपनी से मा की उडाला पहाड पे डेरा ये उसका शीरसक था उसके बाद फिर निरंतर जो 2013 तक मेरे साथ इल्बम रिलीज हुए देवी गीत के एक भोजपुरी इल्बम भी मैंने किया था मैं गाना नहीं चाहता था भोजपुरी एक्शली मैं स्टेज में गाता था भोजपुरी हमेशा वो तो लोगों की कहने की बात थी के स्टेज में कैसा होता है फर्माइशो पर लेकिन एक कंपनी ने मुझसे गबाया तो क्योंकि बिजनेस की बात थी तो मुझे गाना पड़ा पर सन 2014 से लेकर और अभी तक जो कांटीनियू सफर सुरू है मन्चों की का रिकॉर्डिंग्स का और मेरे बिंद में उभरते हुए से भी जो नए बच्चे हैं उनका सहियोग करना उनके लिए गीत लिखना और मैं बगेली के गीत फ्री आप कॉस्ट यानि फ्री में लिखता हूं मैं किसी से कोई पैसा काउस्ट नहीं करता हूं हाँ जब वो कंपनीज में जाते हैं तो उनका जो भी शेयर है वो मुझको मिलता है वो अलग बात है तो इस तरीके से मेरा सफर मेरे परिवार का सहियोग पूरी तरह से मेरे मित्र मंड़बी का मेरे गुरू जन का और माता र करते हैं कि अगला सवाल हम यह पूछना चाहते हैं 2009 में आपका पहला इल्बम आया था जो भजनों से जुड़ा हुआ बंगेले और हिंदी दुन जी जी तो इस भजन संग्रह की बात करें इस इल्बम की बात करें कोई एक इसका भजन आपकी द्वारा दर्सकों को सुना है एक गाना मेरा इस पूरे अल्बम में बहुत सुपरिट हुआ था और पूरब्बिंध आज भी सुनता है आज भी बज़ता है कांटीनियू ओडे लाल चुनरिया बैठी चुरहट मा महरानी के बबबर सेर बोले कई देक्री पाहरा भगतन के दुख मन सा कल्यानी के बबर से देर बोले यह मेरा गाना बगेली में बहुत सुपरिट हुआ आज भी हुआ और लगातार चल रहा है उसके बाद धे सारे अल्बम आये कई गाने हिट भी हुए कुछ फेल भी हुए क्योंकि हर कदम में अद्मी सफल नहीं होता तो मनलब एक एल्बम का एक भी गाना गर रहता है और मेरे दिए तो मेरे दर्शक भगवान है मेरे सभी जितने भी लोग सुने देखने वाले क्योंकि हम लोग जब हम लोगों ने शुरुआत की तब इंटरनेट का इतना बड़ा जमाना नहीं था तो सोशल मीडिया नहीं थी और कहीं नहीं रिशॉर्स जो हम लोग बना रहे हैं तो उसके लिए तो मतलब अगर तब रिशॉर्स होता लेकिन उसके बावजूद भी मेरा गाना है जो मेरे कंपनी सोना कैसर से निकला था जो पंद्रा मिलियन से ज्यादा ब्यूज है उसके वो गाना है तुम रूठी रहो माता हम तुम को मना लेंगे भावों में असर होगा घर बैठे बुला लेंगे तुम रूठी रहो माता हम तुम को मना लेंगे तो यह ऐसा चलता रहा मेरा सफर और आज भी चल रहा है अब मैं मैंने कोसिश की है कि मैं बगेली में अलब गीत गाना बंद करूंगा क्योंकि लोगोंने खुब सुना और लोग कहत आपके गाने नहीं आते तो मैं चाहता हूं कि जो नए लड़के हैं तो मैं उनके लिखाँ फिल्मे लिखूं जैसे फिल्मे अभी आ रही मेरी लिखी होई एक फिल्म अभी तत्काल आएगी दुलही चाही बंबाई बाली जिसमें में गीत भी लिखे हैं उसके डायलओक्स लिखे हैं उसमें मेरा भतीजा अभिनास काम कर रहा है जो निशित्वर्पर बिंद का सुपरिस्टार है एक दूसरी फिल्म आ रही है मेरे बिंद का ही एक लड़का है चंद्रकान दुवेदी उसकी फिल्म आ रही है प्रीत केरवधना उसका एक सुपरिट गाना अभी उसका स्क्रिप्ट तयार है स्टार कास्ट फाइनल है और मेरे यह मेरी जो आत्रा है सोला तारिक की पंद्रा तारिक को में निकलूंगा सोला को मेरा शो है दमन में दादरा नगर हवेली में तो वहां से मैं अठारा को मुंबई जाँगा अठारा को मुंबई में मेरा शो है और उ लोग हैं जिनके पास resources हैं चाहे किसी न किसी प्रकार का पावर है अगर वो कुछ चीजें किसी अन जगा पर अपना देते हैं जैसे donation तो मैं चाहता हूं कि हमारे बिंद्र के जो गरीब तबके के लोग हैं जिनके अंदर talent है तो मैं सभी से निवेदन करूंगा जो जिम्मेदार हैं जिनके पास resource है भगवान ने जिनको दिया है तो उनकी मदद करें अपनी भासा के लिए मदद करें मैं निवेदन करता हूं मुझे आप सब का प्याद चाहिए और कुछ नहीं लेकिन जो भी हमारे चोटे बच्चे हैं हमारे भाई हैं जिनके पास talent तो है लेकिन बेवस्थाई नहीं है तो मैं चाहता हूं आप लोगों को भी मैं मैं किसी का इतने बड़े चैनल में नाम नहीं लूगा लेकिन फिर भी एक बात तो है एक बड़े लोग चाहें तो छोटे भी बड़े बन सकते हैं और जहां हो रहा है वहां पर असर है हमारे पास smartphone है उसमें फुल डेटा है एक बार हमको शेयर करना है अपनी भासा के लिए कोई भी चीज अगर नहीं आई जिसे आशी शकेला का इंटेर्व्यू दखवरदार नीज में आया आपने उसको सोशल मीडिया में शेयर किया तो यह विंध के लोगों की जमेदारी बनती है कि अगर हमने उ अधिक लोगों तक वो चीज़ें पहुंच रही है और कलाकारों की बात करें तो बिंध में कलाकारों की एक भरमार सी है और सोशल मीडियों के माधिन से तो काफी आया मिल रहे हैं उनको आगे बढ़ने की लेकिन इसके साथ ही साथ एक कह सकते हैं कि जो बाजार गर्म है चर स्कुरां की फिल्म इंरे तो उसने वासini नएा आयाम दिया है तो बग़रें फिल्मिस के यह नाव concerns कि आप पेने 2 सब्चेंद में सरे हैं तो मैं अलग-अलग जबाब देना चाहता हुं और में अन्तिम सब्साद से Grund करनाब चाहता हुं बगेली में फिल्म इंडिस्ट्री कल खड़ी हो सकती है सिर्फ वो लोग जो बिजनेस करना चाहते हैं लेकिन बिजनेस क्या उनके पास सही तरीका नहीं है ये बताइए कि अगर मेरे पास पैसे हैं तो मैं प्रोडूसर बन सकता हूँ डाय्रेक्ट करने वाला कोई और गाने लिखने वाला कोई और एक्टिंग करने वाला कोई और पिर उससे उसका डून कमा सकते हैं तो इस तरीके से हमारी फिलिम इंट टिच्ट्री घड़ी हो सकती है ठिक加 the express और जो आपने बात कही कि नए लोग, पुराने लोग, ऐसा वह ऐसा सारी चीजे, मैं कभी भी नहीं चाहता कि भासा में बिवाद हो, आपने भोजपुरी का नाम लिया, चाहे भोजपुरी हो, दक्षिन भारती कोई भी भासा हो, मराठी भासा हो, गुजराती हो, या इवन हमारे प्रदेश से कटा हु या प्रदेश चटीस गड़ की फिल्में आप देखिए, बड़े से बड़े लेबल पर फिल्में बन रही हैं, पर बगेल खंड में जब तक वो लोग जो जिम्मेदार हैं, जिनके पास रिसोर्सेज हैं, वो अगर नहीं करेंगे, तो कुछ भी नहीं, और जहां तक रही प मैटर ही नहीं है, मैटर है, हर व्यक्ति बना रहा है, कहीं नहीं सारी चीजों की शूटिंग चल रही है, प्रीत का बना जो मेरी पिचर है, उसकी शूटिंग चल रही है, और मेरे जो भतीजे की अविनास की पिचर है, प्रीत का बना चंदरकांद की फिल्म है, वो भी हमार दूसरी क्या सवाल नहीं सवाल यह है कि बगेली की फिल्म अच्छे से अच्छी बने बेतर से बेतर बने अच्छे कॉंसेप्ट में और उसका प्रचार प्रचार हो तो भासा निश्चित वर अपने आगे बढ़े बहुत सारे गाने चाहिँ के लिए मन्हों में प्रस्तित ग्या आप ऑगेली के उरों लेकर के व्यापक तर पर काम कर रहें। हम बालीबुड में आपके लिखे गाने कब तक सुन पाएंगे इसकी बात हुड़ा साम चाहते हैं आप दर कुछ कि नहीं देखे मैं बड़े खाब कभी नहीं देख पाया क्योंकि साहब उचाई जितनी हो सिर्फ उतना ही सोचना चाहिए लेकिन एक बात जरूर है कि आसमान चाहिए हो सकता है कभी आसा मौका मिले कि मुझे वहां गाने का लिखने का मौका मिले मैं बालीबुड मेरा रिलेशन यह नहीं है कि मैं उस बड़े मंच पर जाना चाहता हूं त Evans Weegith झाहिगमानक्रे सेने का पूरा सपोर्ट कर रहा हूं और माजकी मुझे लिखने का माउ सब्सकूरी भी लिखता हूं बोलता हूं और संश्किट से मैंने आचारे किया है पोस्ट वेजूएशन I raok K 18 पड़ा हुँ वासा का ग्यान है दर्शनजास पढ़ा हुँ तो सारी चीजों का जरूर मलब इतनी बड़ी बात मैंने कभी आज तो आपने ये सवाल किया मैंने कभी नहीं सोचा है कि मैं इतने बड़े मंच पर जा सकता हूं क्योंकि देखिए अपनी कद का हमें पता है मालूम होता है उन्हें जिनके पर नहीं होते वो लोग अलग होते हैं आज मैं बगेली में लिख रहा हूं मैं चाहता हूं बगेली में लिखता रहूं मेरे बच्चे बगेली में अच्छा काम करते रहें और सेयानी लोगों को भी आगे बढ़ाते रहें बस इतना चाहता हूं और फिर आप सब का आशिरवाद और प्यार रहेगा आप मुझे दिखाएंगे जमाने को तो हो सकता है कि मुझे जब रानु मंदल जैसे लोग कोँछ सकते हैं वालीबूर्ट तौशी शकेला पहुची सकता है जिसको जी और कहीं न कहीं जो ये कांसिप्ट होता है अचानक से किसी भी चीज को लेकर किसी परिस्तित को लेकर के गेत लिखने की परंपरा की जो सुरुआत बिल्द में आपने की है तो ये भाव कैसे उत्पन होता है ये प्रक्रिया क्या होती है कैसे कोई गीत तुरंत ढ़ल जाता है सब्दों के रुख में अब वो ऐसे होता है कि अकेला को काम देने न कोई सरकार बाले आए जो भी आए हैं दिल के अधिकार बाले आए है आज तक मैं नहीं आया था टीबी में कभी आज मेरा इंटर्विव लेने दख़बरदार बाले आए है तो ये ये ऐसे बनता है मेरे अंदर एक कम्प्यूटर मातरानी ने दिया है जिसको कोई नहीं समझ पाया साब आज तक इस चीज को लेके मैं गिनीजबुका बर्ड में जाने के लगा बंदा हूँ जो मेरे अंदर टैलेंट है लेकिन रिसोर्सेज मेरी परिस्थितियां मेरी समस्याएं बड़ी एक वो परसनल बाते हैं उसकारण से मैं बाहर नहीं जा सका और क्योंकि मेरे पिता जी संदोहजाज संतान नवे में रिटन वो हो गया थे सस्पेन किसी कारण बस बहुत गरीबी में मैंने अपनी जीवन को आगे बढ़ाया चार-चार-चैसे महीने हम लोगों के घर में चाय नहीं बना करती थी आज ये स्थिति है कि कभी-कभी प्लेन में भी बैठने का मौका मिलता है पर निश्चित तोर पर कोशिस यही है कि सब कुछ अच्छा हो सब कुछ बढ़िया हो और मैं जहां तक आप ने जो सवाल किया कि जिंदगी में सिर्फ दो ही चीजे मेरे लिए महत्पून है एक मेरे शब्द और एक मेरे छेत्र छेत्र रहेगा तो शब्द जिन्दा रहेगा बस में ही जाताओ और इसके साथ ही साथ एक हास कभी के रुप में भी आपकी पहचान है पुरी के पूरे चेत्रम पूरे के पुरे देश में कहें तो कोई हास से जुड़ हुई रजिना अपके सब्सक्राइब के मात्यां से दर्सुको को सुनने में तो अच्छा लगे एक अगर कहा जाए तो ए एक ऐसे ब्योकति को कि जो दिखने में जरासा भी नहीं लगता लेकिन उसको माता जानी ने bol बढ़ी जीस्टाइम अब तत्काल कुछ भी गा सकता हूं कुछ भी लिख सकता हूं ना मैंने कभी सीखा है तो जो हाज से की बात कि मैंने हाज से गीद कभी नी लिखा बतीजा अविनाश जब से काम करने लगा वाखिल खन के वीडियोस में तो उसने कहा चाचा थोड़ा सा मेरे सकभी ऐसा लिखिये तो मैंने पहला गाना उसके लिखा करे के दुलही पैसा लुकाया है हमार भोलाजी उसके लिए मैंने पह तो उसका वैसा धाक के लागते न पहुचब एहदार भोला जी हो दुलही पई सालु काए है हमार भोला जी ये गाना फिर वो गाना भी जो सबसे बड़ा सुपरिट हुआ अविनास तिवारी का अंगा भय जिन्दिगी अंगा शब्द से कोई गाना के शुरुवात नहीं हुए थी आज तक ना हिंदी में और कुसी वासा में अंगा माने कुछो नहीं लेकिन अब यह होगा है बिंदमा के अंगा माने पंचु के गाना होता है ये एक ट्रेंड बदला है वो बहुत सुपरिट गाना हुआ उसके बाद अविनास का एक गाना में ने और लिखा थोड़ा सा अंगा भय जिन्दिग को सुनना चाहेंगे अब एक्छली मैं मैंने लिखा था अंगा भय जिन्दिगी जब से भाप्यार मसुरी यो जुनहरी बिकि गए अरहर के दार पाईस मन से रुआ बाह कि गए बिटीवा दै के कटोरा खसकि गए बिटीवा ये गाना मेरा उसके बाद एक गाना जो अभी पूरे बिंद में सबसे सुपरिट है मे में लिखा था और लगभग लगभग एक हजार सोपर स्टेश शोज में मैं उस गाने को गा चुका हूं और उसको फिर मैंने अभी संदोहजा सत्रम जिस दिन अंगा भय जिन्दिगी रिकॉर्ड हुआ सेम डे पे एठे बिटीवा रात के बारा बजे में स्कॉल मारा थी र अभी जो लेटेस्ट है दिवतात्तों का बनाएनी डिटाल डायर के जो पिच्चर में आ रहा है दुलही पैसा दुलही चाही बंबई वाला और उसमें एक और गाना है जो अभी लेटेस्ट में और एक खास जो कॉमेडी गाना आप उसको कहें या कि कुछ भी कहें कि जो ब आइसने गाया है और वो बहुत जल्दी मतलब कल आप उसका ऑडियो रिलीज देखेंगे तो उस्व और ऐसा गाना मैंने लिखा था कि आ सोन बा साल इसन मना उब चरिचा रही आजमाना मा आसोन बासाल ऐसन मना उब चरचा रहिया जमाना मा भटी माडी जे लगाबा रहियो पार्टी चली मैं खाना मा तो ये गाना चल रहा है इसी तरीके से सफर अब आगे देखिए क्या होता है काफी अच्छी बात है काफी सफर के आपके बारे में बात हुई हम चाहते हैं कि इस चैनल के मात्यम से आपके सब्दों से अभी कुछ चैनल के लिए को सुनाए है मैं तो बहुत बहुत धन्यबाद देता हूँ और अपने जीवन को सोभाग शाली समझता हूँ कि पहला इंटर्व्यू मैं आपको दे रहा हूँ और ये मेरे जीवन का सबसे पहला मलब लक्ष है जो पूरा हुआ कि कभी न कभी मुझे भी कुछ लोग पूछेंगे एक कहानी मैंने सुनी थी कि भारत के बहुत बड़े सुपरिस्टार जो की रेडियो में गए थे और उनकी आवाज को मोटा कहकर और उन्हें निगलेक्ट कर दिया गया था और आज उसी आवाज के दिवाने हैं लोग वही रेडियो चैनल उनके एक सेकंड की बाइट के लिए कम से कम तीस साल तक बेट किये और उस महान सक्षियत का नाम अमताब बच्चन जी है तो कभी भी कुछ भी हो सकता है पर खवरदार दाखवरदार नियूज जो चैनल है आप बिंध और बगहीली को बहुत आयाम दे रहे हैं सबके इंटर्व्यूस रिलीज कर रहे हैं बहुत अच्छा और मैं आपके लिए सिर्फ एक ही बात कहूँगा किसी तरीके से करते जाएए सफर जिन्दगानी ककटता रहेगा सफर जिन्दगानी ककटता रहेगा अख़बारों की लाइन निकलती रहेगी ये दुनिया ख़बरदार हो जाएगी जो रोशनी कैमरे में जलती रहेगी तो ये ख़बरदार न्यूज चैनल के लिए मैं शुब कामना देता हूँ और आपको खास तोर पर बहुत भ़़ध धन्वाद अपना मुल समय ख़बरदार न्यूज को देने के लिए जाता हूं फिर से पूरे बिंद के लिए बिंद के उभरते कलाकारों के लिए अपने सभी साथियों के लिए अपने सेयानों के लिए वजर्गों के लिए जो कुछ न कुछ कर सकते हैं आपके सामने कोई बच्चा है जो बगेली में कुछ काम करना चाता है अगर आपको बगेली के बारे में पता है, बगेली संस्कृती, बगेली पकवान, बगेली आğıजारों के नाम, जो भी एक बगेली का अरिजिनल चीज है। और एक चीज जो आपने कही थी कि बिंद का संगीब बिंद एक ऐसी जगा है जहां तान सेन गाया करते थे तो राजा राम चंद जुदेव जी जब रीवा के महराजा थे उस समय उन्होंने डोली में कंधा दिया था जब अकवर के दरवार में उनको भेजा जा रहा था तान स सेन रीवा राजगराना के दरवारी गायक थे बीरवल यहां पैदा हुए बुढ़ी माता का स्वेम अस्थान है जिस बिंद के कोतवाल स्वेम चिरहुला नाथ हैं जहां महामित तुन्रे महराज बसते हो हैं जहां एक तरफ कश्टाहर नाथ की मूर्ती लगी हो तो अब इ चीज इससे बड़ा संगीत तो कहीं नहीं है क्योंकि वेद लिखा गया है साम वेद संगीत के लिए और भगवान का रूप कोई भी हो हर रूप में संगीत है बसता है और ऐसे ही बसता रहना चाहिए बस मैं चाहता हूं कि बिंद के सारे लोग अपना-पना सहयोग दें मु धन्यवाद देता हूं आप लोग ऐसे ही बिंद और बगहली को आगे बढ़ाते रहिए मैं आपके चैनल को बहुत शुब कामनाय देता हूं धन्यवाद यह थी हमारे साथ आसीज अकेला पंचु जी जिन्होंने बगहल खंड से जुड़ी बिंद और गीतों की परंपरा से जुड़ी बहुत सारी बाते हमारे साथ साजा की इन्होंने अपना अमोल समय में दिया देखते रहें दखवरदार न्यूज नमस्कार धन्यवाद